हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer classes में। क्लास टेंथ की मैथ्स की वर्कबुक जो राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद स्कूल शिक्षा विभाग राजस्थान सरकार द्वारा जारी की गई है, इसकी हमने दस वर्कशीट सॉल्व कर ली थी। आज इस वीडियो में आप देखेंगे worksheet नंबर ग्यारह ग्यारह का सोल्यूशन इसमें दे रखे हैं कुल दस प्रश्न। इन दसों प्रश्नों को मैं आपके सामने हल करके बताऊंगी। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने ये सारी वर्कबुक कंप्लीट कर ली तो आपकी बोर्ड परीक्षा में पूरे नंबर लाने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। आशा करती हूँ आप इन सारी वर्कशीट को अच्छे से हल करेंगे और समझेंगे। इसी के साथ इंग्लिश और साइंस की वर्कबुक भी मैं सॉल्व करवाऊंगी, तो बने रहिएगा चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन नंबर एक देखेंगे, समीकरण A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो, जहाँ ए बराबर ज़ीरो नहीं है, के मूल वास्तविक व असमान होंगे यदि। यहाँ पर चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन को आपको देखना है ध्यान से। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन देखिए, बी स्क्वायर छोटा है फोर ए सी से, दूसरा है बी स्क्वायर बड़ा है फोर ए सी से, और तीसरा है बी स्क्वायर बराबर है फोर ए सी, और दी द ऑप्शन है उपरोक्त सभी। लेकिन अगर आप अपनी मैथ्स की जो आपकी पाठ्य पुस्तक दे रखी है गणित की, उसमें पेज नंबर 98 को देखेंगे तो आपको दे रखा है कि मूलों की प्रकृति क्या होगी। तो पहला है दो भिन्न और वास्तविक मूल होते हैं यदि B square minus four A C बड़ा होगा ज़ीरो से। तो हमें यहाँ पर पूछा है मूल वास्तविक और असमान, असमान का मतलब ही भिन्न होता है, तो ये होगा B square minus four A C बड़ा होगा ज़ीरो से, जैसा मैंने आपको ऊपर लिख रखा है। दूसरा दूसरी शर्त है दो बराबर और वास्तविक मूल होते हैं यदि B square minus four A C zero के बराबर हो। तीसरी शर्त है कोई वास्तविक मूल नहीं होता है यदि B square minus four A C zero से कम हो या छोटा हो। तो इस प्रकार तीन शर्तों के अनुसार हम चलेंगे तो हमारा आंसर मैंने जो लिखा है ऊपर B square minus four A C is greater than zero ये होगा। तो आपको इस तरह लिख देना है। क्वेश्चन नंबर दो है एक्स स्क्वायर माइनस चार बराबर ज़ीरो के मूल है। अब इसको मूल आपको गुणनखंड विधि से हल करने होंगे। देखिए एक्स स्क्वायर चार को हम लिख सकते हैं दो की घात दो, तो यहाँ पर आपको सर्वसमिका लगेगी A square minus B square, तो होगा ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो यहाँ होगा प्लस माइनस दो आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर दो सही है, तो आप चाहें तो यहाँ पर ब उत्तर इस तरह ब आंसर लिख सकते हैं। तीसरा, एक चर वाले रैखिक समीकरण की घात हमेशा होती है तो ये होगी एक, ब राइट है। चौथा है द्विघात समीकरण दो x square minus x minus छः बराबर जीरो के मूल है। अब इसको भी गुणनखंड विधि से हल करना है आपको। तो देखिए ऐसी संख्या रखनी है जिसमें जोड़े घटाएं तो माइनस का एक एक्स है या एक आए और गुणा करें तो बारह है। तो हम देखिए चार तिया बारह होता है, इसको रखेंगे हम दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस सॉरी प्लस का तीन रखना होगा, तीन एक्स माइनस छः बराबर ज़ीरो। प्लस का तीन कैसे होगा, देखिए चार तिया बारह और प्लस माइनस माइनस, तो माइनस के बारह आने चाहिए क्योंकि छः माइनस का है। फिर होगा दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स, इसको जोड़ा बना दीजिए और प्लस तीन एक्स माइनस छः का जोड़ा बन जाएगा, बराबर ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ कॉमन आ जाएगा दो एक्स, अंदर आ जाएगा एक्स माइनस दो, फिर प्लस तीन कॉमन आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा एक्स माइनस दो, तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस तीन और एक्स माइनस दो, तो दो एक्स प्लस तीन बराबर ज़ीरो, एक्स बराबर माइनस के तीन बटा दो और एक्स माइनस दो बराबर ज़ीरो, तो एक्स बराबर प्लस का दो। तो इस प्रकार ये आएगा दो और माइनस तीन, तीन बटा दो, ऑप्शन नंबर ब राइट है। पांचवा है यदि द्विघात समीकरण x square minus k x plus चार बराबर ज़ीरो के मूल समान हो तो के का मान होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, यदि द्विघात समीकरण x square minus k x plus चार बराबर ज़ीरो के मूल समान हो तो के का मान होगा। यहाँ पर के का मान ज्ञात करने के लिए आपको करना है b square minus four a c is equal to zero. यहाँ पर के का मान आ जाएगा ऑप्शन नंबर स, के का मान आएगा चार, यानी कि ये आप हल करेंगे तो ये हो जाएगा x माइनस सोलह बराबर ज़ीरो, एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस सोलह आएगा, तो यहाँ सोलह का आप अंडर रूट करेंगे तो ये प्लस माइनस चार आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको स उत्तर सही करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, समीकरण a minus b x square plus b minus c x plus c minus a बराबर ज़ीरो के मूलों का गुणनफल होगा। सवाल को थोड़ा टेढ़ा दिया गया है लेकिन बहुत ईजी सवाल है। मानक समीकरण का रूप देखिए, ये होता है a x square plus b x plus c बराबर zero. A x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो, ये आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए ए पे क्या दिया है, ए पे दिया है ए माइनस बी, बी पे दिया है बी माइनस सी और सी पे दिया है सी माइनस ए। अब मूलों के गुणनफल यानी कि अल्फा बीटा के लिए शर्त होती है सी बटा ए। अब सी का मान है सी, सी माइनस ए और ए का मान है ए माइनस बी। अब इसको आप देखेंगे तो ये हो जाएगा option number C C minus A बटे ए माइनस बी, यानी कि सी बटा ए करना था आपको। बहुत ही आसान है। सातवां देखिए, द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस चार बराबर जीरो के मूल एक तथा बीटा हो तो एक प्लस बीटा का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर मूलों का योग करना है, एक प्लस बीटा, तो मूलों का योग होता है माइनस के बी बटा ए, तो यह हो जाएगा माइनस के तीन बटा दो। सवाल में ही उत्तर दे रखा है। प्रश्न नंबर आठ है, द्विघात समीकरण x square plus x minus एक बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति क्या होगी? तो मूलों की प्रकृति ज्ञात करनी है, उसके लिए आपको पहले ए बी सी के मान लिखने हैं। तो ए बराबर एक, बी बराबर एक और सी बराबर माइनस का एक है। डी विविक्त कर है बराबर b square minus four a c, तो इसको आपको हल करना है। तो बी का मान एक है, एक स्क्वायर माइनस फोर इसका गुणा एक और फिर माइनस एक में करना है, तो आंसर आ जाएगा पाँच। पाँच जीरो से बड़ा है, अतः मूल वास्तविक वह भिन्न होंगे। नवा है समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो, जहाँ ए बराबर जीरो नहीं है कि मूल समान कब होते हैं। मूल समान होने के लिए शर्त है यदि b square minus four a c बराबर जीरो हो। ये मैंने आपको पहले प्रश्न में तीनों शर्तें बताई थी, उसी में से एक शर्त दे रखी है। क्वेश्चन नंबर दस है, समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स माइनस छः बराबर जीरो की घात क्या होगी? तो देखिए द्विघात समीकरण है, इसलिए इसकी घात होगी दो। यहाँ हमने दस प्रश्न के हल कर लिए हैं। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट worksheet के साथ जल्दी मिलेंगे। धन्यवाद।